गुट मॉर्निंग बच्चों तो टुड़े आम गोईंग टो एक्स्पेन यू दे नेक्स एक्स्साइज आप यू फॉर्स चैप्टर एन इस बन पॉंट टू एक्साइज तो बिटा इस में क्या क्या आपको दे रखा है वह हम कैसे कैसे सॉल्ट करेंगे उसकी बारे में जान करें देते हैं तो मुव उन टू फॉर्स कोशन आपको दे रखा है एक्स्प्रेस इच नंबर एस प्रॉड़क्ट प्राइम फेक्टर तो बिटा प्राइम नंबर के बारे में आपने से एक्स लास में बढ़ा था कि ऐसे दो नंबर दा हैबिंग एक्जैक्ली टू फेक्ट चाहिए ना और अगर दो से ज्यादा फैक्टर है तो इसे हम कंपोजिट नंबर कहते हैं और दो से कम फैक्टर होते हैं तो इट इस नथिंग इस लाइक वन वन हैविंग अली दा वन फैक्टर सो एस वाइन इस नोट प्राइम एन नॉट आ कंपोजिट सो फॉ ठीगे to solve this exercise तो प्राइम फेक्टर के आपमें बहुत छोटे बन से ही solve किया हूंगे इस तरह के फेक्टर तो 140 किस से डिवाइड होता है सबसे छोटा प्राइम नमर कहुं से होता है 2, 2 से डिवाइड किया 70 आ गया, फिर 2 से डिवाइड किया 70 आ गया, अब 35 आ गया, अब 35 जो है 2 से डिवाइड नहीं होगा 3 से भी डिवाइड नहीं होगा तो डिवाइड करेंगे 5 से ठीक है, तो 5 से किया तो आंसर आगे 7, 7 से करेंगे 1 टाइम, तो this is called the prime factor of this नमर, अचा एक और तरीका है, ठीक है, जो आपके 10th class में भी, मैंने एक example में देखा था, उसमें introduce हुआ है, उसे कहते है 3 method, तो कभी भी अगर आपसे सिर्फ ट्राइम फेक्टर के लिए कहा जाए, तो आप इस तरीका के यूज कर सकते हैं, लेकिन अगर आपसे कहा जाता है, solve the question by using 3 method, तो 3 method, हमारा कुछ और नहीं है यही वाला है, बस इसको इस तरह से represent करते हैं, first वाले number को box में कर दिया हमने, इसको किस से divide किया था, 2 से, तो इधर हमने जिस से divide करते हैं, वो इस side box लगाते हैं और divide करने का जो answer आता है उसका box इस side लगाते हैं, तो 2 से divide किया, answer आया 70, यहां लगाते हैं, फिर 2 से divide किया, answer आया 35, फिर 5 से divide किया, answer आया 7, आप चाहो तो फिर 7 से करके 1 भी लिख सकते हो, इतना भी छोड़ देंगे, तो इस तरह से इसके सारे के सारे parts आपको solve करने हैं, okay students, move on to the next questions, so the next question number 2 is given here, find the LCM and SCF of the following pair of integer and verify LCM into SCF is equal होता है product of two numbers, अब actually यहां पर LCM और SCF find out करने के लिए कहा गया है, और किसी method के बारे में नहीं कहा गया, it means you are total free to use any method, यहां main जो मक्सद है हमारा वो इस formula को आपको याद करवाना है, और दूसरा आपको इस formula का use करवाना है, तो यह formula आपके लिए most important है, इस तरह के क दो number के लिए use होता है, दो से जादा number अगर आपको दे रखें तो इस formula का हम use नहीं करेंगे, okay, let's start the question number second, first part, 26 and 91, तो देखें यहां पर आपको second question का first part दे रखा है, it is 26 and 91, तो वही अभी मैंने method बताया था आपको क्या करते है, 26 के हमने prime factor किये, 91 के हमने prime factor किये, तो 26 के factor कि नहीं है, 2 and 13, तो लिखा हमने 2 into 13, 91 के factor is 7 into 13, तो लिखा हमने 7 into 13, अगर हम इसका SCF निकालना है, I am using prime factorization method, तो SCF का मतलब होता है, इन दोनों में जो common term होता है, उससे कहते है, SCF, तो दोनों में common कहते हैं, यहां भी 13, और यहां भी 13, तो this is common, तो common है, तो बस इसका answer हो गय अच्छा, अगर आपको LCM निकालना है, तो सबसे पहले जो common number याने SCF था, उसको लिख देते हैं, अब जो बचे गुए number है, उनको लिख दो, तो यहां क्या बचा 2, यहां क्या बचा 7, तो इन दोनों को भी लिख दिया, when we multiplied and we will get this answer and this is called LCM, ठीक है, अब आप से verify क्या करन and now we just put up the both of number, जैसे आप इसका multiplied करेंगे, you will get the answer LHS is equal to RHS, तो अगर आपका ऐसा कुछ आ जाता है, तो we will write here, it's verified, तो इस तरह से इस तरह के सारे के सारे के सारे questions आप solve करेंगे, okay, okay student, now move on to the next question number, third, तो भीटा question number third दे रखा है, find the LCM and SCF of the following integer by applying the prime factor factorization method, method तो कर सारे होते हैं, division method भी होता है, अब यहां उन्होंने special कह रखा है कि prime factorization method ही लगाना है, और आपको सिर्फ LCM और SCF निकालने के लिए का गया है, formula अप्ते प्रूब करने के लिए नहीं का गया, क्योंकि यहां पर 1, 2, 3 numbers दे रखे हैं, और मैंने बताया था, यह formula स होता है, when two numbers is given there, तो यहां भी हम क्या करेंगे, prime factorization के according, LCM और SCF निकालने के, अब भी बताया था, मैंने आपको तरीखा, the same method we will applied in the question number third, so in this question, the three numbers is given here, 12, 15 and 21, तो as usual, we will do the prime factor of these all three numbers, तो 12 किसे divide होगा, 2 से, फिर 2 से, फिर 3 से, 15 किसे divide होगा, 2 से तो होगा नहीं, क्योंकि last में क्या रहा है, 5 आ रहा है, क्योंकि last में और number आता है, वो number 2 से divide नहीं होता, तो 3 से किया, 3 से divide करने का method भी है, यह basic चीज तो आपको आत होती है, ठीक है, 3 से कैसे पैचाने के, कि यह number divide होगा अगर नहीं होगा, we will add the number, अगर add करने पाद ऐसा number आता है, जो 3 की table में है, it means, this number is completely divisal by 3, तो 1 प्लस 5, 6 होता है, इसलिए हमने 6 3 की table में आता है, तो 3 5 जा, and again 5 बन जा, same as इसका हमने divide किया, तो we will write here the complete prime factor, 12 के हमने factor ल LCM और SCF, अब LCM और SCF निकालने के लिए सबसे पहले क्या करते हैं, SCF निकालेंगे, तो देखेंगे common क्या है, तो common 3 यहाँ पर है, 3 यहाँ पर है, 3 यहाँ पर है, तो 3 is common in all the terms, it means SCF क्या होगा है, हमारा 3, अगर कोई और number भी होता है, तो उसको भी यहाँ लिख देते है, और into कर देते हैं, लेकिन यहाँ तो single number है, तो यह हमारा हो गया SCF, अचा, LCM के लिए क्या बताया था है, मैंने, LCM के लिए बताया था है, सबसे पहले हम इसका जो SCF आता है, उसको लिख देते हैं, इसके बाद जो बचे हुए number है, उनको लिख देते हैं, अगर 2 में भी को 7 को हमने लिख दिये यहाँ पर, ओके, now, अब क्या करेंगे हम, ठीक है, simply we will multiply, जैसे इन नमर का multiply करेंगे, we will get the answer, LCM is equal to 420, तो this is the method to finding this answer, just look up the next question of it, अब यहां से यह सारे के सारे जो last के कोशन है, 4, 5, 6, 7, यह सब के सब most important है, board exam में कई कई बार कोशन से आये हुए है, ठी तो देखें, कैसे साल करेंगे, कोशन नमर 4 आपको दे रखा है, given that, SCF of this two number, इन दो नमरों का SCF जो है 9 है, तो बता ही इनका LCM क्या होगा, ठीक है, अभी मैंने यह वाला method बता है था आपको, जब भी दो नमर दे रखे हो, तो यह वाले method लगा सकते है, unknown term को find out करने के SCF into SCF equal to क्या होता है, product of two number, अब हमें कुछ भी निकालना हूँ, अगर हमें LCM निकालना है, तो SCF को अधर लेके आएंगे, divide में आ जाएगा, अगर हमें SCF निकालना होता है, तो LCM को अधर लेके आते, यह divide में आ जाता, अब क्योंके LCM निकालना है, तो इसलिए SCF को हम न सकते हैं, 9 से यह कट हो रहा है, 9, 3 जा 27, 4 जा 3 जा 36, तो यह 34 बचेगा, 34 into 657 and we will get the answer 22338, okay students, move on to the next questions, तो पिटा जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ, these all are most important questions, तो don't forget to revise and just revise this all the value, तो दीकि जैसे question में 4 भी important था, 5 भी important है, question कहा है रखा है आपसे, check whether 6 power n can be, can end with digit 0 for any natural number n, अगर यहां end की जाएके हम कोई भी natural number रखें, natural number which is starting from 1, यानिकि हमने यह 1 रखके देखा, तो 6 power 1, 6 होता है, last में 0 आया क्या, नहीं आया, यानिकि यह end digit with 0 नहीं हो रहा, अगर यहां end की जाएक 2 रखें, तो 6 power 2, यानिक 6 into 6, यानिक 36, 36 में भी end digit with 0 नहीं आ रहा, लेकिन हम ऐसे कितने नमर तक करेंगे, तो इसके लिए एक logic है, अगर यह question आपसे पूछा जाता है, तो देखे, कैसे करेंगे, तो पीटा, सबसे पहले आपको यह पता होना चाहिए, कि end digit with 0 आता कब है, तो सबसे छोटा नमर जिसमें end digit with 0 आता है, वो है 10, और 10 के अगर हम factor करें, तो यह होते हैं, 2 into 5, यानिके, किसी भी नमर में end digit with 0 होने के लिए, उसके factor में क्या होना चाहिए, 2 और 5, तो आस कोई भी नमर यहां दे रखा हो, यहां 4 दे रखा हो, यहां पर 6 दे रखा हो, यहां 8 दे रखा हो, कुछ भी दे रखा हो, आप सिर्फ उसके factor से बता कर सकते हैं, कि यह end digit with 0 होगा, यह नहीं होगा, तो देखें, क्या करेंगे, for end digit with 0, the number should have the factor as 2 and 5, जैसे कि मैंने ब बट, 6 के factor अगर करेंगे, तो क्या आएंगे, 6 has a factor 2 and 3, 6 क्या होता है, 2, 3 is 6, 2 और 3 आएंगे, तो यह नमर तो नहीं आ रहे, अब यह नमर नहीं आ रहे है, इसका मतलब, यह end digit भी 0 नहीं होगा, तो simple आपको language लिखनी है, कि for end digit with 0, the number should have the factor as 2 and 5, but 6 has a factor as 2 and 3, so it cannot end digit with 0, Okay student, move on to the next questions, now the next question is given here, बस आपको चेक करके दिखाना है, explain why this number and this number are composite number, तो बही सबसे पहले आपको पता होना चाहिए, composite number होता क्या है, तो मैंने जैसे कि आपकी बताया था, the number having exactly two factor is called prime number, और दो से ज़्यादा factor होते हैं, तो उसे हम कहते हैं composite number, तो वस हमें इनके factor को चेक करना है, अगर factor दो से ज़्यादा आजाएं, तो लिख देंगे, yes, it is composite number, ओके, देखिए कैसे करेंगे, देखिए सबसे पहले हमने number को लिखा यहाँ पर, अब एक तरीका तो यह है कि इन तीनों का into कर दो, और उसमें इसको add कर दो, और जो भी answer आता है, उसके factor कर दो, लेकिन से क्या होगा time जाता बेस्ट होगा न, तो एक number के लिए question के लिए कितना time बेस्ट करेंगे आप, तो तो तोड़ा सा आसान कर लेते हैं, तो हमने देखा, यहाँ दो term है, एक term यह बन रहा है, एक term यह बन रहा है, इन दोनों में common क्या आ रहा है, 13, तो 13 को हमने common निकाला, तो यहाँ यह दोनों रह जाएंगे, और यहाँ कुछ नहीं रहाएगा, तो 1 रह जाएगा, 7 into 11, 77, 77 plus 1, 78, तो दो नमर तो आपको simple देखी रहे होंगे, अब into 1 हम सब में लिख सकते हैं, ठीके, तो अगर हम simple से देखे हैं, दो, एक, दो, तीन, तीन factor तो यह हो गए, इसको भी हम 2 से divide कर सकते हैं, लेकिन क्यों करें हैं, why we are wasting time, simple दिखा ही तो दे रहा है, एक, दो, तीन, यानि के 2 से जादा factor हैं, और 2 से जादा factor हैं, तो without wasting any time, you can directly write here, the number has more than 2 factors, so it is composite number, इसी का एक और पार दे रखा, वो भी इसी method से solve करेंगे हम, तो इसी का एक और पार क्या दे रखा है, ये number, तो मैंने आपको एक तरीगा क्या बताया, इन सब को multi-pad कर दो, और उसे add कर दो, और जो भी आता है उसके factor कर दो, दो से जादा factor आएं, तो composite, तो by we are wasting time, जल्दी करते हैं, जल्दी करते हैं, तो इस number में, और इस term में क्या common है, 5, 5 को common निकाला, तो यहां ये number रह गए, और यहां कुछ नहीं, तो 1 रह गया, अब देखें, इन सब का multi-pad करेंगे, we will get 1008, plus 1, तो कितना आ गया, 1009, और 5, और इन 2 में 1, मैंने आपको बता है, हम किसी के number के साथ लिखी सकते हैं, तो simple दिख रहा है, एक, दो, तीन, यहन्ने, दो से जादा factor, और दो से जादा factor, तो directly लिखेंगे, तो number has more than two factors, so it is composite number, okay, okay, just move on to the last question of it, it is also the most important questions, तो question क्या दे रखा है, बटा, there is a circular path around a sports field, Sonia takes 18 minutes to drive one round of the field, while Ravi takes 12 minutes for the same, suppose they both start in the same point and add at the same time and go in the same direction, after how many minutes will they meet again at the starting point, यह कह रहा है, एक circular path है, उसमें Sonia जो है 18 minutes लगाती है, एक round को पूरा करने में, और Ravi 12 minutes लगाता है, अब उन्होंने एक ही समय, एक ही जगह से चक्कर लगाना चालू किया, अब Ravi जल्दी लगा लेगा, यह 18 minutes में लगा पाएगी, तो आपको यह बताना है, कि after how many minutes, यह दोनों फिर से एक ही जगह पर मिलेंगे, तो आपको simple से questions के logic से समझना पड़ेगा, कि क्या निकालना है, minimum time निकालना है या maximum निकालना है, तो आपको understood हो गया होगा, कि यहाँ पर हमें कम से कम वो समय निकालना है, minimum से minimum वो time निकालना है, जब यह दोबारा से एक time पर मिलेंगे, और मैंने आपको बताया था, कभी भी जब word minimum use हो रहा हो, अगर maximum word यूज हो रहा हो, तो हमें निकालना होता है, SCF, तो इन दोनों का हमें क्या निकालना पड़ेगा, LCM, देखे कैसे निकालेंगे, तो भी, कोशन के according, सोनिया को लगता है, 18 मिनट, रभी को लगते है, 12 मिनट, तो minimum time they meet again, क्या हो जाएगा, LCM of this and this number, LCM के लिए हमने प्राइम फेक्टर कर दिया, दोनों के, आप इनके फेक्टर को लिख भी लिया, तो मैंने क्या बताता है, LCM कैसे निकालते हैं, सबसे पहले common number, ठीक है, और common number, इनको लिखेंगे, तो ये 2 common आ गया, ये 3 common आ गया, अब जो बचे कुछ हैं उनको लिख दो, ये 3 और 2 अच्छा इनको भी लिख दिया, अब आज मल्टिपेट कर दीजे, तो 2 3 है 6, 6 2 है 12, 12 3 है 36, यानि कि after 36 minutes, ये दुबारा से एक ही समय पर मिलेंगे, ये कि पॉइंट पर मिलेंगे, ओके, गुद्बाए लफ यू,